नमस्कार, मैं रोशन हूँ। इस वक्त लोकसभा चुनाव चल रहे हैं और हमारे पूरे इलाके में कहीं भी शोर शराबा नहीं है। इतनी शांति से लोकसभा चुनाव हो रहे हैं कि ये लोग जो लोकतंत्र का उत्सव होता है वो उत्सव कहीं नज़र नहीं आ रहा है। और मुझे लगता है कि इस पाप के लिए मैं चुनाव आयोग को और कुछ अदालतों को इसका दोषी मानता हूँ, क्योंकि आप पोस्टर नहीं लगा सकते, वॉल राइटिंग नहीं कर सकते, लाउड स्पीकर नहीं बजा सकते हैं। तो इसके कारण जो उत्सव था, जो बिल्ले लगाते थे लोग, अपने टोपी पहनते थे, तो वो सब उत्सव ख़त्म हो चुका है, क्योंकि बहुत ही साइलेंटली चुनाव हो रहा है। और जो बड़ी-बड़ी पार्टियां हैं, पॉलिटिकल पार्टियां हैं, उनका तो नाम होता है कि आपको कांग्रेस को वोट देना या बीजेपी को वोट देना, लेकिन जो छोटे दल होते हैं, जो इंडिविजुअल होते हैं, वो कहीं उनका प्रचार नहीं हो पाता है आजकल। हालांकि सोशल मीडिया काम कर रहा है, लेकिन जो आज का मेरा मुद्दा है वो है agniveer. इस बार उत्तराखंड में agniveer का मुद्दा बहुत चर्चा में है और मुझे लगता है कि वो चुनाव के लिए बहुत बड़ा मुद्दा बना हुआ है। उसका कारण है कि सरकार ने जो agniveer को, यानी जो परमानेंट सिपाही भर्ती होते थे, उनको उस स्कीम को बदल दिया और उसमें नई स्कीम लेके आ गए हैं agniveer, जो चार साल के लिए एक सिपाही को रखते हैं और उसमें चार साल बाद पच्चीस प्रतिशत लोगों को परमानेंट सैनिक बना सकते हैं। वो पच्चीस कौन से होंगे? वो ट्रेनिंग के दौरान और उस चार साल की जो उनकी परफॉर्मेंस होती है उस बेस पर रखा जाता है। और ये सरकार ने इसलिए ये स्कीम लाई है कि जो हमारी सेना की एवरेज एज है, करीब तीस साल हमारी एवरेज एज है, उसको घटाकर पहले छब्बीस साल लाना है और फिर घटाकर उसको बाईस से तेईस साल पर लाना है, यानी यंग हमारी आर्मी होनी चाहिए। इसमें कोई दो राय भी नहीं होनी चाहिए कि हमारी सेना यंग होनी चाहिए। लेकिन जो सिपाही इसमें जाता है, अगर वो इक्कीस साल में भर्ती होता है तो वो पंद्रह साल बाद रिटायर आ जाता है। और अब अगर वो चार साल में रिटायर आ जाएगा तो उसके सामने संकट होगा कि अगला रोज़गार क्या होगा। और हालांकि सरकार ने तमाम एश्योरेंस दिए हैं कि पैरामिलिट्री फोर्सेस में उनको भर्ती करेंगे और सरकारी दूसरी जो नौकरियां होंगी उनके लिए रिजर्वेशन होगा, लेकिन न जाने क्यों जो उत्तराखंड के युवा है उस बात को स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं। अभी जो एयरफोर्स की भर्ती हुई थी, नॉर्मली दस लाख के आसपास फॉर्म आते थे, इस बार फॉर्म कम आए, करीबन दो ढाई लाख फॉर्म आए। दस दिन तक रैली होती थी, यानी उनके टेस्ट होते थे, वो इस बार तीन दिन में ख़त्म हो गए। और ऐसे जो यहाँ बच्चे जो भर्ती होने गए थे, उन्होंने बताया कि जो लैब थे जहाँ इनके टेस्ट होते थे वो भी खाली थे, यानी जिन लोगों ने फॉर्म भरा उसमें भी बहुत सारे लोग पेपर देने नहीं गए हैं। तो ये एक चिंता का विषय है। और जो मैंने बच्चों से बात की, उनका ये कहना था कि उनका agniveer के प्रति रुझान नहीं है, वो परमानेंट नौकरी चाहते हैं, क्योंकि चार साल फिर उनके साथ चार साल बाद वही स्थिति होगी जो अभी है।
इस बार एक और जो गड़बड़ी हुई है या क्या रीज़न रहा है कि agniveer के लिए जो उम्र है, उम्र की सीमा है वो 21 साल है, लेकिन इस बार जिन बच्चों की उम्र साढ़े बीस साल है, यानी 21 साल होने में उनको कुछ महीने बचे हुए हैं, उनको भी टेस्ट देने के लिए नहीं बुलाया। यानी हो सकता है कि ऐसा लगता हो आर्मी को या जो हमारी इंडियन नेवी है या हमारी एयरफोर्स है कि छः महीने तो उन्हें भर्ती होने में लग जाएंगे, तो अगर 21 साल के हम लेंगे तो साढ़े इक्कीस साल में आएंगे, फिर छः महीने उनको ट्रेनिंग देने में लगेंगे, अभी तो आठ आठ महीने ट्रेनिंग हो गई है, तो यानी एक साल से ज़्यादा तो उनकी ट्रेनिंग और इस व्यवस्था में निकल जाएगा, तो उनकी एज बढ़ जाएगी। तो जो एज घटाने की है कि यंग दिखना है, उसके लिए शायद इन्होंने ऐसा किया होगा, लेकिन इससे रेजनमेंट है कि कम से कम 21 साल वालों को लेना चाहिए था, लेकिन इस बार साढ़े बीस साल वालों को बुला गया। लिया एप्लीकेशन 21 साल वालों को ली थी, लेकिन उन्हें जो कॉल लेटर आए वो साढ़े बीस साल वालों के लिए आए। और एक चीज़ और हुई है कि जो एप्लीकेशन फ़ीस थी जो ढाई सौ रुपये ली थी, वो भी अब छः सौ रुपये हो गई। तो यहाँ उत्तराखंड में बहुत सारे गरीब लोग हैं, अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, तो कुछ लोग इसलिए भी नहीं भर पाए। लेकिन ये चुनाव का मुद्दा इसलिए बना हुआ है कि अगर छः महीने, अगर चार साल के लिए भर्ती होना है तो उससे बढ़िया है कि अभी से ही दूसरी नौकरी के लिए प्रयास करें। और वैसे उत्तराखंड में बेरोज़गारी बहुत है, यहाँ का युवा खाली घूम रहा है, यहाँ का युवा या तो पलायन कर रहा है नौकरी के लिए बाहर जा रहा है, और जो यहाँ है वो बेचारा यहाँ होटल की नौकरी कर रहा है पाँच छः हज़ार के लिए। तो यहाँ बड़ा द्वंद्व चल रहा है कि agniveer में जाएँ ना जाएँ, और अगर न जाएँ तो यहाँ होटल की नौकरी करनी पड़ेगी, जाएँ तो चार साल बाद वापस आना पड़ेगा, फिर क्या होगा। तो भविष्य के लेके बहुत चिंताएं हैं यहाँ के युवा के पास। और इसी कारण, इसी चिंताओं के बीच में जो बच्चे 1990 के बाद पैदा हुए हैं और 2010 के बीच में, जो 90 और 2010 के बीच का जो पीरियड है, करीबन हम कह सकते हैं कि 20 साल का पीरियड है, ये बहुत ही ख़राब रहा है युवाओं के लिए। एक तो इस बीच उत्तराखंड में जो लड़कियां थीं उनका एवरेज कम था, यानी उनकी जो लिंग अनुपात है यहाँ उस वक्त घट गया था। लड़कियां कम पैदा हुई, लड़के ज़्यादा हुए, तो एवरेज कम होने के कारण यहाँ युवाओं को लड़कियां भी नहीं मिली, यानी शादी नहीं हो रही उनकी। तो दोनों रीज़न, या तो इस बीच उनकी जो agniveer स्कीम आ गई, ऊपर से यहाँ लड़कियाँ नहीं तो शादी नहीं हो रही है। और आपको बता दें कि जो agniveer को लेकर जनरल नरवणे, एम एम नरवणे जो थल सेना अध्यक्ष थे, उन्होंने रिटायरमेंट के बाद अपनी किताब लिखी थी और वहाँ उन्होंने इस बात का जिक्र भी किया है कि आर्मी की ये स्कीम नहीं थी, ये सरकार ने स्कीम लॉन्च की थी और आर्मी को कहा था कि ये इम्प्लीमेंट कर दो, और कहीं आर्मी में भी इस स्कीम को लेकर कहीं ना कहीं रिजेंटमेंट था। तो अब पॉलिटिकल पार्टियों को इसमें स्टैंड लेना चाहिए था। कांग्रेस ने तो स्टैंड ले लिया कि हम स, अगर सत्ता में आते तो agniveer स्कीम को ख़त्म करेंगे और पुरानी व्यवस्था को लागू करेंगे।
लेकिन बीजेपी ने अभी इसमें स्टैंड नहीं लिया है, उनका है कि जो agniveer है वही रहेगी। तो ये दिक्कत है, इस दिक्कत का क्या रिजल्ट आता है ये मुझे लगता है कि चुनाव के बाद, चुनाव में तो लोग अपना रिजेंटमेंट जो दिखाएंगे दिखाएंगे, लेकिन चुनाव के बाद जब सरकार बनेगी तो वो क्या स्टैंड लेगी वो मुझे लगता है हमको देखना पड़ेगा। तो agniveer के लिए ज़रूर सरकार को स्टैंड लेना, लेना चाहिए। अभी के लिए इतना, फिर आपसे मुलाकात करेंगे। नमस्कार।